जय श्री कृष्ण मित्रों। मित्रों आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 23 मार्च 2021 मंगलवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज शुभ ग्रह नक्षत्र व चंद्र बल के प्रभाव से आज 12 में से 5 राशियां भाग्यशाली रहेंगी, वहीं अन्य राशि वालों के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा। तो मित्रों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru jii में। मित्रों यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो आज फाल्गुन मास शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि है, मंगलवार का दिन है और आज दिन की शुरुआत पुनर्वसु नक्षत्र से होगी और मिथुन राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। आज सूर्योदय प्रातःकाल छह बज के बाईस मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम छह बज के तैंतीस मिनट पर होगा। और आज राहु काल सायंकाल तीन बज के तीस मिनट से आरंभ होकर के तो शाम के पाँच बज के दो मिनट तक राहु काल रहेगा। तो आज राहु काल के दौरान आप कोई भी शुभ नया व मांगलिक कार्य शुरू नहीं करें। इस समय अवधि में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से बचें। और आज दिशाशूल रहेगा उत्तर दिशा में, तो आज के दिन आप उत्तर दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ नया व मांगलिक कार्य आरंभ नहीं करें। उत्तर दिशा की यात्रा से भी आप बचें। यदि यात्रा करना आपके लिए अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की श्रद्धापूर्वक पूजा आराधना करके अथवा इष्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं। और आज का सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा दोपहर बारह बज के तीन मिनट से आरंभ होकर के तो बारह बज के बावन मिनट तक सर्वश्रेष्ठ शुभ मुहूर्त रहेगा। तो इस शुभ मुहूर्त में आप कोई भी शुभ नया व मांगलिक कार्य आरंभ कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी आप करना चाहते हैं तो इस समय अवधि में आप कर सकते हैं। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशि के अनुसार क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे कि दिन आपका शुभ रहे और कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता मिले। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि बेरोजगार युवाओं को रोजगार के क्षेत्र में नए अवसर की प्राप्ति होगी। किसी काम को संकल्प लेकर के करेंगे तो पूर्ण होगा। संतान के एडमिशन या किसी प्रतियोगी परीक्षा को लेकर भागदौड़ आपकी हो सकती है और घर की किसी जरूरी चीज को लेकर जीवन साथी के साथ शॉपिंग आदि पर आप जा सकते हैं। अटके हुए धन की प्राप्ति के योग हैं और आपके प्रेम संबंध में कुछ तनाव आपको देखने को मिलेगा। आमोद प्रमोद के साधनों में वृद्धि होगी। दाम्पत्य जीवन आपका सुखमय रहेगा। तो आज आपको भाग्य का साथ छियासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको हनुमान जी के इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। ओम श्री रामदूताय नमः। तो ऐसा करने से कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृषभ।
वृषभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। कार्य क्षेत्र में सभी का सहयोग आपको मिलेगा। सफलतापूर्वक कार्य का विस्तार आप कर पाएंगे। पारिवारिक बिजनेस में परिवार की सलाह से उन्नति होगी और आत्मबल भी मिलेगा। व्यापार से जुड़े जातकों को आर्थिक लाभ के योग हैं। कामकाजी गतिविधियों को जरूरत के मुताबिक संचालित करने में आप सफल रहेंगे। लाइफ में आनंददायक समय आप व्यतीत कर पाएंगे। मित्र सहायता के लिए तत्पर रहेंगे, लेकिन उन पर पूरी तरह विश्वास करना आपके लिए आज ठीक नहीं है। तो आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको भगवान हनुमान जी के इस महामंत्र का यथाशक्ति अधिक से अधिक जाप करना चाहिए। ओम पवन पुत्राय नमः। तो ऐसा करने से कार्य क्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। कैरियर में बदलाव के बारे में विचार कर रहे हैं तो समय अभी अनुकूल नहीं है। कोई भी नया काम शुरू करने से पहले विशेषज्ञ और जीवन साथी की सलाह लेना आपके लिए आवश्यक है। विदेश या दूर से संबंधित कार्यों में आपको सफलता के योग हैं। पारिवारिक विवाद सुलझता नजर आएगा। छोटे बच्चों के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे। लाइफ में सम्मान में वृद्धि होगी। कोई उपहार प्राप्त कर सकेंगे। विद्यार्थी वर्ग को शिक्षा प्रतियोगिता में अच्छी सफलता प्राप्त होगी। तो आज आपको भाग्य का साथ इक्यासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको हनुमान जी के इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में प्रातःकाल जाप करना चाहिए। ओम हम हनुमते नमः। तो ऐसा करने से कार्य क्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। कार्य क्षेत्र में आज नए प्रोजेक्ट पर काम शुरू करेंगे और अधिकारी वर्ग का सहयोग व समर्थन आपको मिलेगा। आपकी व्यावहारिक सोच समाज में प्रतिष्ठा आपको प्राप्त करवाएगी। पुराने मित्रों से आर्थिक सहयोग आपको मिलेगा। भाइयों की सहायता का अवसर भी आपको मिलेगा। लाइफ में मधुरता आएगी और बाहर घूमने जाने का प्लान आदि आप कर सकते हैं। विवाह योग्य जातकों के लिए अच्छे प्रस्ताव मिल सकते हैं। विदेश या दूर जाने की प्रबल संभावना बनेगी। अपने स्वास्थ्य का विषय आज आपको विशेष ध्यान रखना चाहिए। तो आज आपको भाग्य का साथ छियासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको भगवान हनुमान जी के इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में प्रातःकाल जाप करना चाहिए। ओम महावीराय नमः। तो ऐसा करने से कार्य क्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है सिंह।
सिंह राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि लाइफ के साथ आपको थोड़ी सी योजना बना करके काम करने की आवश्यकता रहेगी। जीवन साथी के साथ कोई नई योजना बना करके काम करेंगे तो सफल रहेंगे। उसके लिए कुछ तैयारी भी आपको करना होगी। कार्य क्षेत्र में अधूरे काम पूरे होंगे, साथ काम करने वालों का सहयोग मिलेगा। पारिवारिक खर्चों पर नियंत्रण की आवश्यकता रहेगी। जरूरत से ज्यादा खरीदारी आपको मुसीबत में डाल सकती है। परिवार की किसी जरूरत को लेकर भागदौड़ आपकी हो सकती है। व्यापारी वर्ग को नगद धन की आवश्यकता पड़ सकती है। तो आज आपको भाग्य का साथ तिरासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक एक है। शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आसमानी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको भगवान हनुमान जी के इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। ओम अंजनी सुताय नमः। तो ऐसा करने से कार्य क्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। व्यापार की स्थितियां बेहतर नजर आएगी। विद्यार्थी वर्ग को आर्थिक संकटों से मुक्ति मिलेगी। लाइफ में नई ऊर्जा का संचरण होगा। नए मित्र भी आपके बनेंगे और आप अपने प्रेम के बारे में परिवार को बता सकते हैं, जिससे परिवार का माहौल अधिक क्षुब्ध भी हो सकता है। कार्य क्षेत्र में किसी काम को लेकर मनोदशा तनावग्रस्त रहेगी। रोजगार के क्षेत्र में परिवर्तन का वातावरण बनेगा। निवेश करने से आर्थिक लाभ आपको होगा। सायंकाल के समय किसी बात को लेकर परिवार में कटुता हो सकती है, इसलिए आज आपको थोड़ा सोच समझ करके बोलना चाहिए व व्यवहार करना चाहिए। तो आज आपको भाग्य का साथ तिरासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको भगवान हनुमान जी के इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करना चाहिए। ओम राम भक्ताय नमः। तो ऐसा करने से आपको कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। कार्य क्षेत्र में अधिकारी वर्ग से पूरा सपोर्ट आपको मिलेगा और नई आय के नए स्रोत आपके बनेंगे। घर के जरूरी पड़े कार्यों को पूरा करने का समय आपको मिलेगा। माता पिता के साथ तीर्थ यात्रा पर जाने का आयोजन आप कर सकते हैं या प्लानिंग कर सकते हैं। मित्रों की खातिर में कुछ धन की व्यवस्था आपको करना पड़ सकती है। विद्यार्थी वर्ग को एग्जाम, परीक्षा आदि की तैयारी करने के लिए अधिक एकाग्रता की आवश्यकता रहेगी। पारिवारिक संपत्ति के विवाद से यदि गुजर रहे हैं तो स्थितियां आपके पक्ष में नजर आएगी। तो आज आपको भाग्य का साथ चौरासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको भगवान हनुमान जी के इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में प्रातःकाल जाप करना चाहिए। ओम अंजनी सुताय नमः। तो ऐसा करने से कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा।
बिजनेस या फिर जॉब प्रोडक्शन को सुधारने के लिए कुछ परिवर्तन आपको करना चाहिए। संतान से कोई शुभ समाचार मिलने को आज आपको मिलेगा। पारिवारिक संपत्ति से लाभ आपको हो सकता है। व्यस्तता के बीच लाइफ के लिए समय निकाल पाएंगे और उनके साथ अधिक से अधिक समय गुजारना पसंद करेंगे। कर्जों से मुक्ति मिलेगी, लेकिन कोष में कमी नहीं आएगी। नया कार्य शुरू करने के लिए भाग्य का साथ भी आपको मिलेगा। तो आज आपको भाग्य का साथ 90% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक 6 है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। आज कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको हनुमान जी के इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। ओम हम हनुमते नमः। तो ऐसा करने से कार्य क्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन आपके लिए मध्यम फलदायी रहेगा। परिवार में किसी सदस्य का स्वास्थ्य खराब हो सकता है, जिसको लेकर अधिक भागदौड़ आपकी बढ़ सकती है। इसकी वजह से परिवार का वातावरण कुछ अवसादपूर्ण हो सकता है। व्यापारिक शत्रुओं के कारण कुछ अप्रिय स्थितियों का सामना भी आपको करना पड़ सकता है। विद्यार्थी वर्ग को मनचाही शिक्षा प्राप्त करने के लिए अधिक संघर्ष करना पड़ सकता है। मित्रगण और लाइफ की वजह से आपको कुछ मानसिक शांति आज मिलेगी। तो आज आपको भाग्य का साथ 85% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक 1 है। शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। बैंगनी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको हनुमान जी के इस महामंत्र का यथाशक्ति प्रातःकाल जाप करना चाहिए। ओम महावीराय नमः। तो ऐसा करने से कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। संबंधों को स्थायी रिश्ते में बदलने की योजना आप बना सकते हैं। शारीरिक शिथिलता और अस्वास्थ्य खत्म होगी। आपके द्वारा की गई एक्सरसाइज का अच्छा परिणाम आपको मिलेगा। संतान के कार्य क्षेत्र में उन्नति से मन प्रसन्न होगा। आजीविका के क्षेत्र में प्रगति कर पाएंगे और शासन सत्ता का सहयोग भी आपको मिलेगा। विद्यार्थी वर्ग को शिक्षा के क्षेत्र में कुछ अवरोधों का सामना करना पड़ सकता है। परिवार का पूरा सहयोग वैसे आपको बना रहेगा। तो आज आपको भाग्य का साथ 83% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक 2 है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको हनुमान जी के इस महामंत्र का यथाशक्ति प्रातःकाल जाप करना चाहिए। ओम मारुति नंदनाय नमः। तो ऐसा करने से कार्य क्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। कार्य क्षेत्र का वातावरण आपके लिए अनुकूल होगा और नए प्रोजेक्ट पर आपका ध्यान आकर्षित होगा। सामाजिक कार्य करने से आपकी ख्याति तथा सम्मान में वृद्धि होगी और पिता के साथ संबंधों में मधुरता आएगी। जीवन साथी के साथ मधुर समय व्यतीत कर पाएंगे। किसी सहकर्मी या अधिकारी के द्वारा पार्टी देने से और भी चहल पहल बढ़ सकती है। पराक्रम से शत्रुओं को परास्त आप कर पाएंगे।
रुपए पैसे के लेन देन में आज सावधानी बरतें। तो आज आपको भाग्य का साथ इक्यासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका नारंगी रंग है। नारंगी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको हनुमान जी के इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। ओम मारुताय नमः। तो ऐसा करने से कार्य क्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। कार्य क्षेत्र में विपरीत हालातों के चलते कुछ मायूसी के मूड में आप रहेंगे। दाम्पत्य जीवन में नोकझोंक से मानसिक तनाव आपका बढ़ सकता है। जीवन साथी का विश्वास जीतना आपके लिए आवश्यक है। कुछ पारिवारिक खर्चे आपके सामने आएंगे और बुजुर्गों का सहयोग कुछ हद तक माहौल को ठीक करने में सहायक रहेगा। बेरोजगार युवाओं को रोजगार से संबंधित शुभ समाचार मिलेंगे। पारिवारिक बिजनेस में बड़े भाई या इष्ट मित्रों का सहयोग आपको मिलेगा। आर्थिक स्थिति आपकी काफी मजबूत रहेगी। तो आज आपको भाग्य का साथ सत्यासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक सात है। शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको हनुमान जी के इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करना चाहिए। ओम श्री रामदूताय नमः। तो ऐसा करने से कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। तो मित्रों, आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।